टॉपर्स लेकर आना, रैंक देना, ये कहीं से कहीं तक मेरा या टीम विधिक शिक्षा का ये लक्ष्य कहीं से कहीं तक नहीं है। ये एक प्लेटफॉर्म जो बनाया गया है, ये सिर्फ इसलिए बनाया गया है कि उन लोगों तक भी ज्ञान पहुंचे जो अपने शहर से निकल नहीं पा रहे हैं, उन लोगों तक भी जानकारी पहुंचे जिनके पास खर्च करने के लिए रुपए नहीं हैं, उन लोगों तक भी जानकारी पहुंचे जो किसी सामाजिक, आर्थिक या किसी और परिस्थिति के कारण आगे नहीं निकल पा रहे हैं। तो हम लगातार उन लोगों तक पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं। जुडिशियल सर्विसेज जो है भारत के सबसे सम्माननीय सेवाओं में से एक होता है। और आपको मैं एक जानकारी दे दूं कि जुडिशियल सर्विसेज एग्जामिनेशन जो है हर स्टेट में अलग-अलग होते हैं। एमपी में हाई कोर्ट ये एग्जाम करवाता है और इस एग्जाम में फाइट करने के लिए आते हैं भारत भर से कैंडिडेट। उसका एक बड़ा कारण ये है कि एमपी में हर छः महीने में एग्जाम हो रहा है और हर स्टेट में जब वैकेंसीज आती है तो वैकेंसीज जो है बहुत कम नंबर में होती है, पंद्रह, सोलह, बीस, अठारह, पचास, नब्बे ऐसे। 270 पोस्ट आए थे। आप सोचें एग्जाम कितना टफ है। मैं टफनेस के बारे में बताना चाहता हूं कि 270 पोस्ट में 270 लोगों को एलिजिबल नहीं पाया गया, मतलब जितने पोस्ट थे उतने नहीं भरे। एग्जाम इतना टफ है कि 270 में 270 पद नहीं भरे जा सक रहे हैं क्योंकि लोग एलिजिबल नहीं हैं। मतलब एग्जाम का टफनेस इतना है कि लोग उसको क्रैक नहीं कर पा रहे। टोटल 270 में 147 लोग सेलेक्ट होते हैं। 147 में भी अगर 100 किसी एक संस्था से हैं तो ये बहुत बड़ा अपने आप में अचीवमेंट है। इसका श्रेय किसे जाना चाहिए तो श्रेय तो खैर हर एक उस व्यक्ति को है जो इस काम में लगन से लगा रहा, लेकिन सबसे बड़ा श्रेय मुझे लगता है कि उन स्टूडेंट्स को जाता है जिन्होंने कठिन परिश्रम, लगन और मेहनत से काम किया। फिर एक बात यह है कि क्या टैलेंट छोटे शहरों से आ रहा है या बड़े शहरों से? मुझे लगता है टैलेंट तो हर जगह है। एक बात जो मैं बार-बार कहना चाहता हूँ कि खानों में हीरा नहीं मिलता, खानों में तो कोयले ही मिलते हैं, पत्थर ही मिलते हैं, उनको तराश कर हीरा बनाया जाता है। वो प्रेशर में जब लंबे समय तक दबा रहता है कोयला, और जब उसको एक सर्टेन टेम्परेचर मिलता है, दबाव और तापमान, तब जाकर के वो कोयला ही हीरे में बदल जाता है। तो हमारे आसपास चारों तरफ हीरे ही हीरे हैं, ऐसा हमको मानना चाहिए। और रही बात यह कि जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, उनके माता-पिता क्रेडिट देते हैं कि सर आपने ये किया, आपने वैसा किया। मैं ये कहता हूँ कि टीचर की जो स्थिति है, मेरी स्थिति जो है, या हमारे सारे फैकल्टीज़ की जो स्थिति है, वो एक शून्य के समान है, अपने आप में कुछ भी नहीं है। लेकिन ये शून्य उस स्टूडेंट के साथ मिलकर कई गुना हो जाता है। जैसे स्टूडेंट अगर एक है तो हम उससे मिलकर दस हो जाते हैं, अगर वो सौ है तो हम मिलकर हज़ार हो जाते हैं, अगर वो एक लाख है तो एक शून्य मिलने के बाद उस एक लाख की कीमत दस लाख हो जाती है। तो हमारी स्थिति बिल्कुल ऐसी ही है। हम क्या अलग कर रहे हैं तो एक नियमित गाइडेंस जो है वो स्टूडेंट को देना। नियमित का मतलब ये है कि सप्ताह में जो सात दिन है, सात में से छः दिन लगातार रिगरस स्टडी हो रही है, वीकली टेस्ट हो रहा है जिसमें सात दिन में क्या पढ़ा उसको उसको परखने का स्टूडेंट को मौका मिलता है कि वो ठीक पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, और हमको समझने का मौका मिलता है कि हम ठीक पढ़ा रहे हैं कि नहीं पढ़ा रहे हैं।
तो ये वीकली टेस्ट होते हैं। वीकली टेस्ट के बाद जब एग्जाम का टाइम आता है तो फुल लेंथ टेस्ट होते हैं। ये लगातार टेस्ट का होना, लगातार स्टूडेंट को ग्रूम करना, उसकी परेशानियों को समझना, उनको वो क्वेश्चंस देना जहां से एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, उन बातों को ठीक से समझाना, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो किसी भी एग्जाम को आसान बना देती है। टॉपर्स लेकर आना, रैंक देना, ये कहीं से कहीं तक मेरा या टीम विधिक शिक्षा का ये लक्ष्य कहीं से कहीं तक नहीं है। ये एक प्लेटफॉर्म जो बनाया गया है, ये सिर्फ इसलिए बनाया गया है कि उन लोगों तक भी ज्ञान पहुंचे जो अपने शहर से निकल नहीं पा रहे हैं, उन लोगों तक भी जानकारी पहुंचे जिनके पास खर्च करने के लिए रुपए नहीं हैं, उन लोगों तक भी जानकारी पहुंचे जो किसी सामाजिक, आर्थिक या किसी और परिस्थिति के कारण आगे नहीं निकल पा रहे हैं। तो हम लगातार उन लोगों तक पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं और एकमात्र लक्ष्य ये है कि आने वाले भविष्य में, आने वाले समय में judiciary या न्यायिक सेवाओं का जो ज्ञान है, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, लोग समझते हैं mathematics is the toughest subject. मैं ये बात बहुत जिम्मेदारी से कहना चाहता हूँ कि मैथमेटिक्स इज अ हिस्ट्री, क्योंकि दो और दो दस हजार साल पहले भी चार अगर होता था तो आज सवा चार नहीं हुआ। पाइथागोरस के टाइम पर the all the sum of three angles of any triangle is 180 degree, उस समय का रूल है, आज भी 180 डिग्री है। लेकिन law is the most dynamic and tough subject, क्योंकि हर रोज वो बदल रहा है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो नाइनटीन फोर्टी एट नाइन में जो इसको अडॉप्ट किया गया था, 1950 में जो लागू हुआ, वो कॉन्स्टिट्यूशन वो नहीं रह गया। 100 से ज्यादा अमेंडमेंट है। मतलब आज जो कॉन्स्टिट्यूशन हम पढ़ रहे हैं ये वो वाला नहीं है, डायनामिक सब्जेक्ट है। तो मेरा लक्ष्य ये है कि ये जो ज्ञान है लॉ का, न्यायिक सेवाओं का, विधिक शिक्षा के प्लेटफॉर्म से ये सब तक निःशुल्क पहुंचे। मेरी कोशिश ये है कि आने वाले 10 या 15 साल में लोगों के पास हर वो जानकारी मुफ्त में पहुंचे जिसकी उनको दरकार है, चाहे वो Legal Awareness की बात हो, कोई कानून के किसी मुद्दे पर परेशान हो, कोई न्यायिक सेवाओं की तैयारी करना चाहता हो या कोई लॉ करना चाहता हो, उसको किसी के आगे ना हाथ जोड़ना पड़े, ना उसको मेहनत करनी पड़े, ना कुछ और करना पड़े। फ्री में उसके मोबाइल पर वो ज्ञान हो जिसके माध्यम से वो जीवन में आगे बढ़े, अपने लिटिगेशन को संभाले और लॉ के क्षेत्र में आगे बढ़े। शुक्रिया।